Hello everyone, welcome to Adda247 school. मैं राजेंद्र सांखला। बच्चों, इस सेशन में हम कक्षा 11 की पुस्तक Aaroh भाग फर्स्ट के अध्याय संख्या 17, जिनके लेखक का नाम है दुष्यंत कुमार। और जैसे ही हम लोग दुष्यंत कुमार का नाम लेते हैं तो ghazal के प्रवर्तक जिन्हें माना जाता है हिंदी साहित्य में ghazal की शुरुआत करने वाले जिन लेखक का नाम आता है, जिनका नाम आता है, वो कौन है? दुष्यंत कुमार है। तो बच्चों, इस सेशन में हम लोग दुष्यंत कुमार द्वारा रचित साये में धूप रचना से जितनी भी गज़लें यहाँ ली हुई हैं, वैसे सात गज़लें ली हुई हैं, सातों को ही हम पढ़ लेंगे। ध्यान से समझना आप लोग और समझ में भी आ जाएगा आप लोगों को। वैसे तो कहा गया है कि गज़लों का कोई शीर्षक नहीं दिया जाता, उनका कोई केंद्रीय मूल भाव नहीं होता है, लेकिन फिर भी लेखक ने यहाँ केंद्रीय भाव तो नहीं दिया है, लेकिन फिर भी एक मन स्थिति का वर्णन करते हुए बताया कि जिस प्रकार से राजनीति समाज में जो गंदगी फैली हुई है, यानी कि जो लोग एक दूसरे का शोषण कर रहे हैं, शोषक वर्ग पर यहाँ कटाक्ष किया गया है। तो बच्चों, इस सेशन में हम लोग क्या देखने वाले हैं, इस सेशन में हम ghazal पढ़ेंगे। जितनी भी गज़लें दी हुई हैं दुष्यंत कुमार जी द्वारा रचित है, वो सब गज़लें हम लोग पढ़ लेंगे। ठीक है, तो इससे पहले हम लोगों ने दुष्यंत कुमार जी का जीवन परिचय पढ़ा, साथ में ghazal का सारांश हम लोगों ने पढ़ लिया था। इसके बाद Next Video हम लोग ghazal से संबंधित जितने भी अभ्यास प्रश्न हैं उन सभी के बारे में चर्चा करेंगे। और यह सब हमें कहाँ पढ़ने को मिलता है बच्चों, हमारे पाठ्य पुस्तक है जिसका नाम है Aaroh भाग फर्स्ट। तो ध्यान रखना, कक्षा 11 पुस्तक का नाम Aaroh भाग फर्स्ट, अध्याय संख्या 17 है और लेखक का नाम क्या है बच्चों, दुष्यंत कुमार है। तो आपसे पूछ लिया जाए कि कक्षा 11 की Aaroh भाग फर्स्ट में जो ghazal है, जो गज़लें दी हुई हैं, उनके लेखक का नाम क्या है, उनके रचयिता का नाम क्या है, तो बच्चों क्या नाम है, दुष्यंत कुमार है। तो हम लोग क्या देखने वाले हैं बच्चों, दुष्यंत कुमार द्वारा रचित जितनी भी गज़लें दी हुई हमारे पाठ्य पुस्तक उन सब के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो ghazal, पहली ghazal देख लेते हैं। कहाँ तो तय था चिरागा हर एक, हर एक घर के लिए, कहाँ चिराग मैसर नहीं शहर के लिए। देखो, इन गज़लों को जब हम पढ़ेंगे ना तो हमें इनको पढ़ेंगे जब अच्छा सा मनोरंजन सा महसूस होगा कि अच्छा लगेगा कि जिस प्रकार से हम कोई भी ghazal को पढ़ते हैं ना, तो ghazal पढ़ते पढ़ते हमें उसका अर्थ तो समझ में नहीं आता है, लेकिन फिर भी हमें वो, हम उसे पढ़ते जाते हैं, पढ़ते जाते हैं। वही बात यहाँ है। क्या कह रहा है कवि, पहली ghazal क्या है, कहाँ तो तय था चिरागा हर एक घर के लिए, कहाँ चिराग मैसर नहीं शहर के लिए। यहाँ क्या कह रहा है कवि, यहाँ राजनीति के बारे में, नेताओं के बारे में कटाक्ष कर रहा है कवि, एक व्यंग के रूप में कह रहा है कि जब ये नेता लोग जब, अ, चुनाव होता है, जब वोट पड़ते हैं, तब तो ये हाथ जोड़ जोड़ करके बहुत अनेक सारे वादे कर देते हैं। और वादे भी क्या चाहिए हम लोगों को, वादे कुछ सुख सुविधाएं, कुछ भौतिक रूप से सुख सुविधाएं उपलब्ध कराने का ये वादे करते हैं, लेकिन बाद में वे ये वादे करके भूल जाते हैं। तो उनके बारे में बताया। फिर कवि कहता है कि जब ये सुख सुविधाएं जब शहर में ही मैसर नहीं है, उपलब्ध नहीं है, तो हमारे लिए क्या खाक उपलब्ध करवाएंगे। तो कवि ने क्या कहा है, चिरागा, चिरागा यानी क्या होता है यहाँ पे, कुछ मूलभूत सुख सुविधाएं।
ठीक है, और मैसर का अर्थ क्या होता है? उपलब्ध। तो चिरागा क्या होता है? चिरागा मतलब होता है चिराग, उजाला, प्रकाश। या यहाँ प्रकाश आया, कुछ भौतिक मूलभूत सुविधाएं, मूलभूत सुविधाएं, ठीक है। हर एक यानी प्रत्येक घर के लिए चिराग मैसर नहीं, मैसर उपलब्ध, यानी कि क्या कहा गया था, कहाँ तो तय था, यानी कि ये नेता लोग हैं बड़े बड़े राजनीति में जो जब चुनाव होता है वोट मांगते आते हैं तो बहुत सारे वादे तय करते हैं, क्या कि हम प्रत्येक घर को कुछ मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध कराएंगे, प्रत्येक घर में उजाला प्रकाश हम फैलाएंगे, यानी कुछ सुविधाएं उपलब्ध करवाएंगे। कहाँ चिराग मैसर नहीं शहर के लिए, यानी कि जब ये चिराग हैं, ये जो भौतिक मूलभूत जो वस्तुएं हैं, ये उजाला है, ये जब शहर के लिए ही उपलब्ध नहीं है तो हमारे लिए कहाँ से उपलब्ध होंगे। यानी गांव के बारे में हम कह सकते हैं कि गांव के प्रति कह सकते हैं, कवि ने भी कहा है कि जब ये सुख सुविधाएं जब शहर में ही उपलब्ध नहीं है लोगों के लिए, तो ये शहर, शहर में नहीं है तो वो गांव में कहाँ से ये सुविधाएं उपलब्ध करवा देंगे। यानी ये बड़े बड़े वादे क्यों करते हैं। पहले तो वोटों के समय तो जब वो हाथ जोड़ जोड़ बड़े बड़े वादे कर देते हैं कि प्रत्येक घर में हम उजाला फैलाएंगे, प्रकाश लाएंगे, कहने का तात्पर्य कुछ मूलभूत सुख, सुख सुविधाएं उपलब्ध करवाएंगे आप लोगों को, लेकिन अब वो सुविधाएं हैं शहर में जब उपलब्ध नहीं है तो हमारे लिए आप कहाँ से उपलब्ध करवाएंगे। तो कहने का तात्पर्य यहाँ कवि ने राजनीति अर्थात सत्ता पर बहुत ही एक व्यंग रूप से कवि ने कहा है कि ऐसे झूठे वादे मत किया करो आप लोग, ये गरीब है लोग हैं, इन्हें तो आप प्रेम से दो बातें भी कर लोगे तो भी आपको ये वोट दे देंगे, लेकिन झूठे वादे मत करो इनसे। इस ghazal के माध्यम से कवि ने समाज एवं राजनीति में चलने वाली हलचल को खत्म कर एक नई सुबह के बारे में, एक नए तरीके के बारे में बताने की कोशिश की है। कवि देश के नेताओं पर कटाक्ष करते हुए कहते हैं कि चुनाव से पहले इन नेताओं ने वादा किया था कि वे समाज के प्रत्येक लोगों को चिराग उपलब्ध करवाएंगे, अर्थात कुछ मूलभूत सुख सुविधाएं उपलब्ध करवाएंगे। मगर यह सोचने की बात है कि यह कैसे हो सकता है जबकि इस शहर में ही सुख सुविधाएं उपलब्ध नहीं हैं तो लोगों के, लोगों को सुविधाएं कैसे उपलब्ध कराएंगे। यानी कि कवि ने यहाँ यही कहा है कि राजनीति पर कटाक्ष किया है, उस पर तंज कसा है, उस पर एक पैना नुकीला एक तीर फेंका है कि ये जो बड़े-बड़े नेता लोग हैं ये वोट मांगते समय तो बड़े-बड़े वादे करते हैं कि तुम्हें इस प्रकार से ये करवा देंगे, फलाना ढीका, बहुत सारे वादे कर जाते हैं, लेकिन जब ये सुख सुविधाएं जब शहर में ही उपलब्ध नहीं हैं तो हमारे लिए कहाँ से उपलब्ध होगी। जब शहर में नहीं है तो गांव में तो कभी नहीं आ सकती।
तो कवि ने यही कहा है यहाँ पे। आ गया समझ में? देखो कोई भी दिक्कत नहीं है, जब भी दिक्कत आए ना थोड़ा सा ध्यान रखना, यानी मान लो हमें ये याद नहीं है, इसका अर्थ याद नहीं है, हम भूल गए, ठीक है। तो यहाँ देखो हर एक यानी प्रत्येक घर के लिए चिराग, चिराग उजाला प्रकाश होता है, वैसे हम, हम लोग वैसे भी बना सकते हैं। तो कहानी के रूप में याद करना है कि नेता लोग, यानी डायरेक्ट लिखना कि इस, इस ghazal में कवि ने नेताओं पर कटाक्ष किया है जो वोट मांगते समय तो बड़े बड़े वादे करते हैं, लेकिन जब वोट निकल जाते हैं, जब जो चुनाव हो जाता है तो अपने वादों को भूल जाते हैं। बस आप डायरेक्ट कह सकते हैं। और इतना भी लिख सकते हैं ना, जब ये सुख सुविधाएं जो उजाला हमें प्राप्त करवाने की कोशिश करें, जो मूलभूत सुविधाएं प्राप्त करवा रहे थे ये, जब ये शहर में नहीं है तो हमारे पास कहाँ से उपलब्ध करवाएंगे। सेकंड ghazal देखिए, यहाँ दरख्तों के साए में धूप लगती है, चलो यहाँ से चलें और उम्र भर के लिए। क्या कहा है, यहाँ दरख्तों के साए में धूप लगती है, चलो यहाँ से चले और उम्र भर के लिए। यानी कि दरख्तों यानी कि पेड़ पौधे जो भी होते हैं ना, साए में धूप लगती है, यानी कि यहाँ उन उन संस्थाओं पर, यानी कोई बड़ा सारा पेड़ है, मान लो वैसे समझा देता हूँ नॉर्मल तौर पे, ये बड़ा सारा पेड़ है, तो पहले तो ये बड़ा सारा पेड़ दिखाई दिया तो लोग सोचे ये छाया देगा, लेकिन जब छाया के नीचे गए तो यह छाया नहीं दे रहा था, यह हमें क्या दे रहा था, धूप दे रहा था। तो वही बात है, यहाँ कुछ संस्थाएं, कुछ कंपनी ऐसी हैं जो लोगों को उल्लू बनाती हैं, यानी कि कहती हैं कि तुम आओ यहाँ और हम आपको ऐसे ऐसे सुख सुविधाएं उपलब्ध कराएंगे, यानी कि आप ये कार्य करोगे तो हम आपके लिए इतना ऐसा कर देंगे, वैसा कर देंगे, लेकिन बाद में चलता है वही संस्था है हमारा क्या करती है, शोषण करती है। जब इंसान थक करके बैठ जाता है तो फिर कहता है कि चलो हम यहाँ से चल लेते हैं, कहीं जाकर गुजर बजर वैसे ही कर लेंगे, वैसे भी हम मरने वाले हैं, वैसे भी ये लोग हमारा शोषण कर रहे हैं, ये इनका तो पेट भरता नहीं है और हमें ये मारकर ही छोड़ेंगे, चलो फिर यहाँ से इस पेड़ के नीचे तो धूप तो धूप तो है ही, चलो और कहीं चलते हैं, कहीं ना तो कहीं छाया हमें मिलेगी, कोई ना तो कोई ऐसा व्यक्ति मिलेगा जो हमारा शोषण नहीं करेगा। तो वही बात यहाँ है, शोषण हो रहा है यहाँ पर भी, वहाँ पे भी शोषण था पहले ghazal में भी। तो कवि ने कहा है ना, वैसे तो केंद्रीय मूल भाव नहीं है, लेकिन फिर भी एक मन स्थिति को जोड़े हुए रखती हैं सभी गजलें। वैसे तो हम एक दूसरे गजलों को अलग अलग पढ़ सकते हैं, पहले दूसरी, फिर पांचवी, फिर सातवीं, फिर पहली, ऐसे पढ़ सकते हैं, लेकिन फिर भी ये गजलें ना एक दो एक के पीछे बात पढ़ने से कोई जरूरत तो नहीं है, लेकिन फिर भी ये सभी गजलें एक मन स्थिति को जोड़े हुए रखती हैं। तो क्या कह रहा है कवि, यहाँ दरख्तों के साये में धूप लगती है, चलो यहाँ से चले उम्र भर के लिए। कवि कह रहा है कि एक पेड़ था, हमने सोचा कि इस पेड़ के नीचे जाएंगे तो कुछ छाया मिलेगी, लेकिन फिर वहाँ लगती क्या है, धूप लगती है। फिर हमने सोचा चलो यहाँ से चलते हैं, इस पेड़ से कुछ नहीं मिलेगा, इस, इस यहाँ से कुछ नहीं, हम चलते कहीं और उम्र भर के लिए कहीं अकेले में जाकर अपना जीवन गुजार लेंगे। दूसरा अर्थ हम निकालें राजनीति के तौर पर, तो कवि क्या कहता है कि कुछ संस्थाएं, कुछ कंपनियां ऐसी होती हैं जो लोगों को लालच दे करके बुला लेते हैं, कार्य करवा लेती हैं, फिर उनका क्या कर लेती हैं, वो शोषण कर लेती हैं, उन्हें लाभ तो नहीं देती, उन्हें छाया तो नहीं देती हैं, उनका क्या कर लेते हैं, शोषण कर लेती हैं।
फिर कवि कहता है कि यह चलो यहाँ से चलें उम्र भर के लिए। कवि कहता है कि यहाँ तो लोग, प्रत्येक लोग एक दूसरे का शोषण कर रहे हैं, ये शोषक वर्ग है, इनका पेट नहीं भर रहा है, ये ऐसे सोचते हैं कि जब हम इनका शोषण करेंगे तभी हमारा राज चलेगा, तो ये गलत सोच रहे हैं, चलो हम यहाँ से चलते हैं, कहीं ज़िंदगी में अकेले जा कर के रह लेंगे शांति, जो कुछ मिलेगा उसे खाकर जी लेंगे, वैसे भी यहाँ जीने जीने कहाँ दे रहे हैं हम लोगों को, उसी प्रकार हम वहाँ पर जाकर भी जी सकते हैं। देख लीजिए भावार्थ। यहाँ कवि ने उन संस्थाओं के बारे में बताया जो लोगों को सुख सुविधाएं उपलब्ध करवाने के नाम पर उनका शोषण कर लेते हैं। अर्थात कहने का तात्पर्य है कि यह संस्था एक ऐसा पेड़ है जहाँ पर लोग छाया पाने के लिए जाते हैं, मगर उनको छाया के बजाय धूप मिलती है, अर्थात उनका शोषण होता है। कवि ऐसे लोगों से बचने के लिए कहते हैं एवं स्वतंत्र जीवन जीने का संदेश देते हैं कि चलो यहाँ से चलते हैं उम्र भर के लिए, कि यहाँ से तो हमें जीने नहीं दे रहे हैं, यहाँ तो हमें मरना भी है एक दिन, तो यहाँ से चलते हैं ना कहीं अकेले में शांत सुशांत जगह, सुनसान जगह पर, जहाँ कुछ मिलेगा तो खा लेंगे, वरना मरना तो यहाँ भी है, यहाँ तड़प तड़प के मरेंगे, वहाँ मर लेंगे, वहाँ शांति से जिएंगे कि यहाँ कोई शोषण तो नहीं कर रहा हमारा। थर्ड देखिए, न हो कमीज तो पाँवों से पेट ढक लेंगे, ये लोग कितने मुनासिब हैं इस सफ़र के लिए। न हो कमीज तो पाँवों से पेट ढक लेंगे, ये लोग कितने मुनासिब हैं इस सफ़र के लिए। यानी कि अब उस गरीब व्यक्ति के बारे में कवि ने कहा है कि जिन्हें अपना तन ढकने के लिए, अपना पेट को ढकने के लिए कपड़े नहीं होते हैं, तो वो अपने पैरों को ही अपने अपने पैरों से ही अपने पेट को ढक लेते हैं। ऐसे सोते नहीं इस प्रकार गुट, वैसे मतलब कि जब सोते हैं तो पे, पैरों को जो टखने होते हैं इनको पेट के अंदर घुसा लेते हैं, अपने पेट को छुपाने के लिए सर्दी मरते रहते हैं। तो वही कवि ने कहा है कि न हो कमीज तो पाँव से पेट ढक लेंगे। कवि ने यहाँ उन लोगों के बारे में बताया है, उन गरीब व्यक्तियों के बारे में बताया है जिनके पास कुछ पैसा भी नहीं है, कुछ ताकत भी नहीं है, वो चाहकर भी यहाँ कुछ नहीं कर सकते। उनके न हो कमीज तो पाँव से पेट ढक लेंगे, यानी उनका पैसा, खाना, भोजन कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी वो उनके पास कपड़े भी नहीं होते तो पैरों से अपने पेट को ढक लेते हैं, अपने पेट की भूख को भी शांत कर लेते हैं और सर्दी से भी बच जाते हैं। ये लोग कितने मुनासिब हैं इस सफ़र के लिए। फिर कवि ने कहा है कि ये जो लोग हैं, ये जो शोषक वर्ग है जो हमारा शोषण करता है, इनको कुछ भी दिखाई नहीं देता है हमारे इस छोटे से सफ़र के लिए, यानी कि इनको हमें हम हम मरेंगे जिएंगे इन्हें कुछ नहीं है, केवल इन्हें अपने से ही मतलब है। इसलिए कवि कहता है ये लोग कितने मुनासिब हैं, यानी ये लोग कितने सीधे सच्चे हैं इस सफ़र के लिए, यानी सफ़र में जीने के लिए, लेकिन फिर भी ये नालायक लोग इनको जीने नहीं देते, या शोषक वर्ग इनको जीने नहीं देगा। यहाँ कवि पर आम जीवन जीने वाले लोगों के विषय में बताया कि ये लोग मजबूर हैं, ये चाहकर भी कुछ नहीं कर सकते, इनकी गरीबी इनसे लाख कुछ करवाना चाहे मगर यह चाहकर भी कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि ना ही इनके पास पैसा है ना ही इनके पास ताकत है जिसके जरिए ये अपनी सुख सुविधाओं को पूरा कर सके। यानी कि गरीब व्यक्तियों के बारे में बताया है कि ये चाहकर भी कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि जब व्यक्ति कब कुछ कर सकता है जब उसका पैसा हो, अब पैसा होगा तभी तो कुछ धैर्य बनेगा। अब बिल्कुल पेट में आग लगी हुई है, भूख लगी हुई है, फिर धैर्य कहाँ से आएगा? धैर्य मिट जाता है, उस समय दिखाई नहीं देता है कि कौन सा कर्म अच्छा है कौन सा बुरा है। तुलसीदास जी ने भी कहा है कि लोग यहाँ तक मजबूर हो जाते हैं अपने पेट की भूख को शांत करने के लिए कि वो अपनी संतान को भी बेचने पर मजबूर विवश हो जाते हैं। तो वही बात यहाँ है, हम कह सकते हैं कि लोग मजबूर हैं। क्यों? क्योंकि पास ताकत भी नहीं है, पैसा भी नहीं है, फिर भी ये जो कार्य नहीं करना चाहते हैं वो भी इनको कार्य करना पड़ता है। ये ऐसे लोग होते हैं जिनके पास अपना शरीर ढकने के लिए कपड़े नहीं होते, ये अपने पैर से ही अपने पेट को ढक लेते हैं। ऐसे ही गरीब लोगों का फ़ायदा वे लोग उठाते हैं जो शोषण करते हैं, क्योंकि अगर इन लोगों का शोषण नहीं करेंगे तो राज में शांति कैसे बनी रहेगी। ऐसे लोगों का शोषण करके ही तो लोगों को वाह वाही मिलती है, तभी तो इन गरीबों का शोषण होता है। कहने का तात्पर्य क्या है कि ये लोग तभी खुश हैं तब ये हम लोगों जैसों का या, या हमारे शोषक जो शोषित वर्गों का शोषण करेंगे, तभी उनको वाही वाही मिलती है, तभी उनको आनंद मिलता है, तभी ये सोचते हैं कि हम इन लोगों का शोषण नहीं करेंगे तो हमारा राज कैसे चलेगा, शासन कैसे चलेगा, कि कौन हमसे फिर सलाम करवाएगा, कौन हमसे मतलब डरेगा। मतलब इनका कहने का तात्पर्य क्या है कवि का कि यहाँ कवि ने उन गरीब लोगों के बारे में बताया है कि जो लोगों के पास पैसा नहीं है, बिल्कुल भी गरीब हैं, जो उनको तन रखने के लिए कपड़े नहीं है, अपने पे, अपने पैरों से पेट को ढक लेते हैं और चाहकर भी कुछ नहीं करते हैं, तो सोचते हैं कि ये शोषक वर्ग चाहता है हमसे कि हमारे जैसे लोगों शोषण वर्ग, शोषित वर्ग का शोषण नहीं करेगा तो उनका राज शासन नहीं चलता है। तो कभी नहीं यहाँ एक अब बात बनी स्थिति हमारे सामने प्रकट हो रही है कि राजनीति सत्ता पर इन्होंने बहुत अच्छा सा कटाक्ष किया है। नेक्स्ट है, खुदा नहीं न सही आदमी का ख्वाब सही। खुदा नहीं न सही आदमी का ख्वाब सही, कोई हसीन नज़ारा तो है नजर के लिए। कवि क्या कह रहा है, खुदा नहीं न सही आदमी का ख्वाब सही, कोई हसीन नज़ारा तो है नजर के लिए। कवि कह रहा है कि खुदा नहीं न सही, कवि कह रहा है कि इन लोगों के पास ये विश्वास करते हैं ईश्वर पर, जिसे जिसे इन्होंने कभी देखा भी नहीं है, लेकिन फिर भी इन्हें उन पर विश्वास है। वो विश्वास कैसे है? उस अपने ख्वाब के लिए, अपने ख्वाब से, अपनी कल्पना के द्वारा, यानी अपने कल्पना के द्वारा ही वह ईश्वर को याद करता है। कोई ऐसी नज़ारा तो है नज़र के लिए। कहने का तात्पर्य क्या है, वह अपनी कल्पना के द्वारा जब कभी भी किसी ईश्वर को नहीं देखा है, कभी नहीं देखा है, लेकिन फिर भी वह अपनी कल्पना के द्वारा ईश्वर को मानता है और अपनी कल्पना के द्वारा ही अपने सपनों को संजो लेता है। अपनी जो खुशियां हैं, हसीन नज़ारे हैं, उनको अपनी आंखों के सामने अपनी कल्पना के द्वारा ही पूरा कर लेते हैं। सोचो तुम, यानी कि तुम्हारे पास पैसा नहीं है, फिर भी तुम सपने तो ले सकते हो, कल्पना के द्वारा ख्वाब तो ले सकते हो। कितना पैसा है मेरे पास, कि चारों तरफ पैसा है, मैं भी एक सेठ व्यक्ति बन चुका हूँ, मैं धनवान हूँ, मैं ऐसे करता हूँ, मतलब एक अपनी नज़रों के सामने ऐसा ख्वाब तो रख सकते हो। तो कवि भी यही कह रहा है कि व्यक्ति जो गरीब व्यक्ति है, जो जो शोषित वर्ग है, वह अपनी कल्पना के द्वारा जिसे ईश्वर को कभी देखा नहीं है, लेकिन फिर भी उस पर विश्वास करता है, क्योंकि अपनी कल्पना के द्वारा ही वह अच्छे अच्छे नज़ारों को, अच्छी अच्छी सुख सुविधाओं को प्राप्त कर लेता है। किसके द्वारा? अपने ख्वाब कल्पना के द्वारा। इस शेर में कवि कहते हैं कि इन गरीबों के पास एक बहुत ही बेहतरीन शक्ति होती है, वह एक शक्ति है कल्पना शक्ति। ये कल्पना के माध्यम से हर चीज़ को भांप लेते हैं, भांप यानी महसूस कर लेते हैं, अपने हर सपने को कल्पना के माध्यम से पूरा कर लेते हैं। उन्हें यह कल्पना भगवान प्रदान करते हैं, जिनको ये बहुत ज़्यादा मानते हैं। लेकिन इन लोगों ने ईश्वर को कभी देखा नहीं, परंतु ईश्वर को मन ही मन भांप लेते हैं, महसूस कर लेते हैं, एवं ये अपनी कल्पना की शक्ति का श्रेय भी ईश्वर को ही देते हैं कि ईश्वर के कारण ही ये अपनी ज़िंदगी में कुछ अधूरे सपनों को सपनों के माध्यम से ही देख लेते हैं और कल्पना में अपने अधूरे सपनों को पूरा भी करते हैं। यानी कि इन्होंने कभी भगवान को, ईश्वर को नहीं देखा, लेकिन फिर भी ईश्वर को ही धन्यवाद देते हैं कि ईश्वर के द्वारा ही हमें इन्होंने जन्म दिया है। और हम ईश्वर को धन्यवाद इसलिए भी देते हैं कि ईश्वर के ही, ईश्वर है तभी तो हम लोग अपने सपनों के माध्यम से अपने सपनों को कल्पना के द्वारा पूरा कर लेते हैं और उसी में सुखी से रहते हैं। लेकिन फिर भी ये जो राजनेता लोग हैं, राजनीतिक लोग हैं, ये समाज जो महाजन वर्ग है, ये फिर भी हम जैसे लोगों का शोषण करता है खुद को खुश रखने के लिए। नेक्स्ट देखिए, वे मुतमईन है कि पत्थर पिघल नहीं सकता, मैं बेकरार हूँ आवाज़ में असर के लिए। मुतमईन होता है इत्मीनान से, मुतमईन क्या होता है? इत्मीनान से या आश्वस्त। और बेकरार यानी होता है बेचैन या आतुर, और असर यानी होता है प्रभाव, प्रभाव। तो मैं मुतमईन है कि पत्थर पिघल नहीं सकता, मैं बेकरार हूँ आवाज में असर के लिए। अब यहाँ गरीब व्यक्ति क्या कहता है कि जो ये भ्रष्ट लोग हैं, जो ये शोषक शोषक वर्ग है, इनके पास दिल नहीं होता, ये कभी पिघल नहीं सकते, दिल नहीं है तो ये पिघलेंगे कैसे? तो वही कह रहा है कि वे इत्मीनान से हैं कि पत्थर पिघल नहीं सकते, यानी इसमें मैं आश्वस्त हूँ, मैं इत्मीनान से कह सकता हूँ कि जो ये भ्रष्ट लोग हैं, शोषक वर्ग है, इनके पास दिल नहीं है, वरना दिल होता, हृदय होता तो ये पिघल जाते। मैं बेकरार हूँ आवाज में असर के लिए।
अब यदि अपन चाहकर भी कुछ चाहें कि मैं बेचैन हूं आवाज में असर के लिए, यदि मैं चाहकर भी अपनी आवाज में कुछ प्रभाव लाऊं तो कवि कहता है कि तुम्हें राजनीति सॉरी क्रांति करना पड़ेगा। यदि तुम क्रांति करोगे, मैं क्या हूं, बेचैन हूं आवाज में असर के लिए, यदि तुम क्रांति करोगे तभी तुम्हारा कुछ हो सकता है, वरना तुम्हारा कुछ भी नहीं हो सकता। जब जब देश में क्रांति हुई है, जब जब देश में बदलाव हुआ है, तो कवि भी ये कहता है कि गरीब कह रहा है, शोषित वर्ग कह रहा है कि इन भ्रष्ट लोगों के पास, शोषक वर्ग के पास क्या नहीं है, दिल नहीं है, इसलिए तो ये पिघल नहीं सकते। मैं बेकरार हूँ आवाज़ में असर के लिए, मैं कहता हूँ कि तुम लोग एक बार फिर से क्रांति करो। यदि आप अपने आप में एक नया उत्पन्न, नया प्रभाव देखना चाहते हो, अपनी आवाज़ को बुलंद करो क्रांति के द्वारा। देख लीजिए भावार्थ। यहाँ पर कवि ने आम व्यक्तियों के विचारों के विषय में बताया है कि आम व्यक्ति भ्रष्ट लोगों के विषय में यही सोचते हैं, समझते हैं कि भ्रष्ट लोगों के मन में कोई सोच या उनके पास दिल नहीं होता, तभी तो वे लोग शोषण करते हैं, जिंदगी में खुश रहते हैं। फिर कवि कहते हैं कि आम व्यक्ति अगर विरोध करने पर उतर जाए तो क्रांति लाए तो शायद उनकी ज़िंदगी बदल सकती है। कवि कहता है कि मैं तुम्हारी आवाज़ के लिए चिंतित हूँ, कब तुम क्रांति करोगे, कब तुम आवाज़ उठाओगे अपने स्वयं के लिए, इसलिए तो तुम्हारी ज़िंदगी भी बदल सकती है। कहने का तात्पर्य क्या है, कवि ने शोषक वर्ग पर तो कटाक्ष किया, शोषित वर्ग पर थोड़ा सा यहाँ पे मरहम लगाने का, घाव पर मरहम लगाने का कार्य किया है। यही तो हमें एक केंद्रीय भाव तो नहीं है, लेकिन फिर भी प्रत्येक ghazal की हमें ऐसा लगता है कि एक दूसरे से जुड़ी हुई है, और जुड़ी हुई नहीं है, स्वतंत्र भी दिखाई देती है, लेकिन प्रत्येक जो ghazal है वह राजनीति पर कटाक्ष भी करती है। तेरा निजाम है सील दे जुबान शायर की, ये एहतियात जरूरी है इस बहर के लिए। निजाम क्या होता है, राज या शासन, एहतियात होता है सावधानी, और बहर होता है छंद। तो निजाम क्या होता है, राज या शासन, और एहतियात क्या होता है, सावधानी, और बहर क्या होता है, छंद। बहर, छंद, एहतियात, सावधानी, निजाम, राज या शासन। तो कवि क्या कहता है, तेरा निजाम है सील दे जुबान शायर की, ये एहतियात जरूरी है इस बहर के लिए। कहने का तात्पर्य क्या है कि कवि कह रहा है कि एक शायर में या एक शासक में बहुत ही अत्यधिक ताकत होती है। वह अपना शासन जो करता है, एक शायर जैसे अपनी कलम से लिखता है और इन शोषक वर्गों के बारे में लिखता है, तो वो जब मैं जो शायर जो शायरी लिखता है, जब वो शायरी बोलती है तो ये शोषक जो वर्ग है वह हमारा मुंह बंद करने के लिए हमारे साथ कुछ भी कर सकता है।
लेकिन ये सावधानी जरूरी है इस बहर के लिए, लेकिन हमें भी अपने स्वयं की सावधानी के लिए इस छंद को हमें लिखना पड़ रहा है सावधानी से, कब ये हमारी कलम को तोड़ दें हमें पता ही नहीं चलेगा। तो कवि कहता है क्या कि जब कोई शायर अपनी शायरी के द्वारा कुछ लिखता है इस शोषक वर्ग के बारे में, तो वो जब ये शायरी अपने उच्च उफान पर रहती है, जब ये शोषक वर्ग के बारे में कुछ कहती है, तो यह जो शोषक वर्ग है, यह जो शोषक वर्ग है वह उस शायरी की, शायर की का मुँह है या शायर का कलम है, उसको तोड़ने की कोशिश करता है, शायर का मुँह बंद करने की कोशिश करता है। इसीलिए तो हम अपने इस बहर के लिए सावधानी जरूर रखते हैं। थोड़ा सा हम, हम सोच कर भी लिखते हैं, लेकिन थोड़ा हम क्या करें। अब हम, एक कवि जो है, एक शायर है, वो क्या करता है, अपनी कविता के माध्यम से, अपनी रचना के माध्यम से लोगों में नवजीवन का एक आह्वान करता है, एक जिजीविषा उत्पन्न करता है। तो वही कवि शायर बनकर के गजलों के माध्यम से कर रहा है। अब कवि कहते हैं कि शायर एवं शासक में बहुत ताकत होती है। शायर का जो अपनी लेखनी के माध्यम से ऐसे गलत लोगों का विरोध करते हैं, जब शायरी विरोध पर उतर जाती है तब सत्ता के लोग इनकी आवाज़ बंद करने के लिए इनकी लेखनी पर भी प्रतिबद्धता लगा देते हैं और अपने चेहरे को लोगों के सामने आने से रोक देते हैं। और शासक जब यह उठान ले कि मुझे यह कार्य अर्थात कोई भी कार्य करना है तो वह जरूर करता है। कहने का तात्पर्य क्या है कि जब हम इस, हमें भी कुछ सावधानी रखने के लिए हम अपनी कलम से कुछ लिखते हैं तो हमें भी अपने इस छंद के लिए कुछ सावधानी बरतनी पड़ती है। लेकिन जब हम, जैसे कोई शासक है, कोई एक योद्धा है, वह कुछ कार्य करने की ठान लेता है, तो इसी प्रकार एक शायर भी जो लिखने की ठान लेता है तो वह लिख कर ही रहता है। फिर वह नहीं देखता कि सामने कौन है कौन नहीं है। चाहे वो हमारी कलम को पर प्रतिबद्धता क्यों लगा दे, चाहे हम वो जेल में बंद क्यों दे, चाहे हमें लिखना के लिए वो प्रतिबद्ध क्यों नहीं लगा दे कि हम लिखेंगे नहीं, तो नहीं लिखेंगे, लेकिन जब तक लिख सकते हैं तब तक हमें कोई नहीं रोक सकता। सातवीं देखिए, जिए तो अपने बगीचे में गुलमोहर के तले, मरे तो गैर की गलियों में गुलमोहर के लिए। यानी कि जिए तो अपने बगीचे में गुलमोहर के लिए। कवि कहता है चाहे तुम अपने लिए जियो, चाहे तुम किसी दूसरों के लिए जिए, सभी स्वाधीन है, सभी को स्वतंत्र रूप से जीने का अधिकार है। तो कवि यही कहता है जिए तो अपने बगीचे में गुलमोहर के तले, चाहे तुम अपने लिए जियो चाहे तुम दूसरों के लिए जियो, सभी को स्वाधीन होने का हक है, सभी को स्वतंत्र जीवन जीने का हक है। मरे तो गैर की गलियों में गुलमोहर के लिए। हमें एक दूसरे का साथ निभाना चाहिए, हमें एक दूसरे का साथ देना चाहिए, हमें एक दूसरे पर मरना मिटना जाना चाहिए उसकी सहायता के लिए, क्योंकि सभी क्या हैं, स्वच्छंद हैं, सभी क्या हैं, स्वतंत्र हैं, सभी को स्वाधीन होने का अधिकार है। अब हम स्वतंत्र हो चुके हैं। तो कवि का कहने का तात्पर्य क्या है कि जियो तो अपने लिए जियो, या मरो तो अपने लिए या दूसरों के लिए, या तो अपने लिए जियो या किसी दूसरे के लिए जियो, या अपने लिए मरो या दूसरों के लिए मरो, लेकिन सभी को स्वाधीन होने का हक है, स्वतंत्र होने का हक है, स्वतंत्र जीने का अधिकार है। इस अंतिम शेर में कवि कहते हैं कि दुनिया की हर एक व्यक्ति को स्वाधीन अर्थात स्वतंत्र होकर जीना चाहिए। हर एक व्यक्ति को यह समझना चाहिए कि चाहे वह अपने लिए जिए या औरों के लिए जिए, दूसरों का उद्धार करे या अपना उद्धार करे, मगर उनको मानव जीवन के मूल्यों को समझना होगा। यदि कोई व्यक्ति मानव जीवन के मूल्यों को नहीं समझता तो वह मानव नहीं हो सकता। अर्थात हर मानव को स्वाधीन तरीके से जीना चाहिए और हर एक के जीवन को सुखमय बनाने के लिए एक दूसरे की मदद करनी करना चाहिए, ना कि उसका शोषण करना चाहिए। कवि यही कहा है कि चाहे तुम अपने लिए जियो चाहे दूसरों के लिए जियो, सभी को जीने का हक है, सभी को स्वतंत्र होने का हक है, सभी को स्वच्छंद रूप से जीने का हक है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप अपने लिए तो कुछ अच्छा करने के लिए जी रहे हो, दूसरों की आप बुराई कर रहे हो, दूसरों का आप मार रहे हो, ताड़, ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि सभी को स्वाधीन होने का हक है, सभी स्वतंत्र हो चुके हैं, सभी को स्वच्छंद रूप से स्वतंत्र रूप से जीने का हक है। तो जब ये जितनी भी सात ghazal थी इनकी कवि की, तो इनका एक केंद्रीय मूल भाव हम कह सकते हैं कि इन्होंने राजनीति पर शोषक वर्ग पर कटाक्ष किया है और एक शोषित वर्ग पर या एक गरीब व्यक्ति पर इन्होंने अपने जी, अपनी कलम के द्वारा एक जीवन जीने का एक नया तरीका, एक नया जीवन देने का एक तरीका बताया है, किस प्रकार से तुम्हें जीना चाहिए और एक दूसरे किस प्रकार से मिलकर रहना चाहिए। तो बच्चों ये थी दुष्यंत कुमार जी द्वारा रचित साये के धूप से जितनी भी सात गज़लें ली हुई थी वो सातों के सातों हमने गज़लें पढ़ ली है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को बहुत अच्छा समझ में आ गया होगा। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद, थैंक यू सो मच।